आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सबकी फेवरेट आलू टिक्की और आलू टिक्की के साथ में चटपटी सी दही वाली हरी चटनी की रेसिपी भी हम देखेंगे। आप टिक्की को चटनी के साथ, सॉस के साथ या तो चाट में बनाकर खाएं, ये बहुत चटपटी सी लगती है और इसे बनाना बहुत आसान है। Hello gorgeous people, welcome to my channel. I am Payal Rathwa. अगर आपको मेरी आलू टिक्की की और चटनी की रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में रहे बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आने वाले हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आलू टिक्की बनाने के लिए एक बॉल में छः उबले हुए आलू ले लें। आलू को मैंने उबाल कर फ्रीज़ में रख दिया था चार घंटों के लिए, जिसे आलू का एक्स्ट्रा मॉइस्चर निकल जाए। आप चाहो तो ओवरनाइट भी फ्रीज़ में रख सकते हो। हमें ठंडे आलू ही लेने हैं, जिसे इसकी एक्स्ट्रा नमी ना रहे और हमारे आलू टिक्की एकदम क्रिस्पी सी बने। इसे मैंने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है, जिससे इसमें बड़े टुकड़े ना रहे। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच हरी मिर्च की पेस्ट। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्च कम या ज़्यादा कर सकते हो। थोड़ा सा फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया, थोड़ा सा पुदीना, इसका एक अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो एक चम्मच जितना कटा हुआ पुदीना डाल दें। आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, वन बाई फोर चम्मच आमचूर पाउडर, वन बाई फोर चम्मच काला नमक, थ्री बाई फोर चम्मच नमक, दो चम्मच चावल का आटा लेंगे। अगर चावल का आटा नहीं है तो कच्चे चावल को मिक्सी में पीस कर डालें। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप आलू को ग्रेट करके यूज़ करेंगे तो इसे मिक्स करने में बहुत आसानी रहेगी। ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब टिक्की बना लेते हैं। इसके लिए पहले हाथों को साफ़ कर लें और हाथों के ऊपर थोड़ा सा तेल लगाकर हाथों को थोड़ा सा चिकना कर लें। अब थोड़ा सा मसाला ले लें। जितनी साइज़ की आपको आलू टिक्की बनानी है उतनी साइज़ का एक मसाला तोड़ दें। इसका एक गोला बना लें। फिर दोनों हाथों के बीच में रखकर हल्का सा प्रेस कर लें। ध्यान रहे किनारे की साइड फटे नहीं। ये देखिए टिक्की तैयार हो चुकी है। इसे साइड में रख दें।
इसी तरह से दूसरी टिक्की बना लेते हैं। थोड़ा सा मिक्सचर ले लें, गोला बना लें, फिर इसे दोनों हाथों से हल्का सा प्रेस कर लें। तो ये तैयार है हमारी दूसरी टिक्की। ऐसे ही करके सारे टिक्की प्रिपेयर कर लें। ये देखिए, आलू टिक्की सारी बना ली है हमने। अब इसे हम सेलो फ्राई कर लेंगे। एक पैन ले लें, उस पर थोड़ा सा तेल डाल दें। थोड़ा सा मतलब कि हमारी आलू टिक्की आधी सी डूब जाए उतना तेल। आप चाहो तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हो, पर आज हम सेलो फ्राई करेंगे। इसे हम गर्म होने देंगे। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब सावधानी से टिक्की डाल दें। मैं यहाँ पर पैन के अकॉर्डिंग तीन टिक्की डालूँगी। इसे हम लो मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। जब तक नीचे वाली साइड पर ब्राउन लेयर नहीं दिखेगी तब तक इसे हम नहीं पलटेंगे, ना ही इसे चम्मच से हिलाएंगे। ये देखिए, ब्राउन लेयर आ चुकी है। इसे हम सावधानी से पलट लेंगे। आलू टिक्की को एक साइड फ्राई होने में आराम से चार मिनट जितना टाइम लगेगा। ये दूसरी साइड भी अच्छे से फ्राई हो चुकी है। ये देखिए, अब इसे हम निकाल देंगे। अब दूसरा बैच फ्राई कर लेते हैं। अब टिक्की के साथ सर्व करने वाली हम चटनी बना लेंगे। पहले मिक्सी का जार ले लें, उसमें डाल दें हरा धनिया। डंठल के साथ यूज़ करें क्योंकि डंठल का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। अब डाल दें दो हरी मिर्च, थोड़ा सा पुदीना, आधी कटोरी जितना रोस्ट की हुई मूंगफली, आधी चम्मच जीरा पाउडर, थ्री बाई फोर चम्मच नमक, वन बाई फोर चम्मच से थोड़ा सा कम काला नमक, थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर और एक चम्मच दही। अब इसे पीस लेंगे। ये पीस चुकी है, पर ये थोड़ी सी गाढ़ी है, तो इसमें डाल देंगे हम दो चम्मच और दही और वापस इसे पीस लेंगे। ये देखिए, एकदम परफेक्ट बनी है। तो हमारी चटनी भी तैयार है। अब हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे आलू टिक्की और चटनी, उसके साथ थोड़ा सा केचप। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी वो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।